बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। I hope कि आप सब बिल्कुल ठीक होंगे। जी तो सर्दियाँ आ गई हैं और फ़िश का मौसम है, तो आज हम बहुत ही मज़ेदार सी fried fish बनाएंगे। तो चलिए देर नहीं करते, बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने ली है एक किलो फ़िश। फ़िश को वॉश करने के लिए मैंने आधा कप विनेगर लिया था, उसमें टू टेबलस्पून बेसन डाला और वन टेबलस्पून नमक डाल के फ़िश को लगा के रख दिया आधे घंटे के लिए। आधे घंटे के बाद फ़िश को अच्छे से वॉश कर लिया और उसकी स्मेल बिल्कुल ख़त्म हो गई। फिर फ़िश को छलनी वाले बर्तन में रख दिया ताकि ये अच्छे से ड्रेन हो जाए। और फ़िश के हमने इस तरह पतले और लंबे पीसेस करवा लिए थे। इस तरह की कटिंग से ये फ़िश ज़्यादा अच्छी बनती है, लेकिन आप गोल वाले पीसेस भी यूज़ कर सकते हैं। फ़िश अच्छी तरह ड्राई हो जाए तो उसकी मैरिनेशन तैयार कर लेंगे। यहाँ पर मैंने टू टेबल स्पून इमली ली है और उसमें वन फोर्थ कप गर्म पानी डाला है। इसको पाँच मिनट के लिए साइड पे रख देंगे ताकि ये सॉफ्ट हो जाए। और एक बोल में लेंगे टू टीस्पून्स नमक। नमक डालने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे टू टीस्पून्स लाल मिर्च का पाउडर। अगर आप ज़्यादा स्पाइसी पसंद करते हैं तो थोड़ी सी ज़्यादा मिर्च डाल लें। कुटी हुई लाल मिर्च ऐड करेंगे वन एंड हाफ टीस्पून्स। अजवाइन डालेंगे वन टीस्पून। धनिया पाउडर ऐड करेंगे टू टीस्पून्स। इसको अगर आप ग्राइंड करने से पहले रोस्ट कर लेंगे तो इसका फ्लेवर ज़्यादा अच्छा आएगा। टू टीस्पून ही ज़ीरा पाउडर डालेंगे। गरम मसाला पाउडर डालेंगे half teaspoon. One tablespoon लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे और वन टेबलस्पून ही लेमन जूस ऐड कर देंगे। अब जो इमली हमने पहले से भिगो के रखी थी वो सॉफ्ट हो चुकी है, इसीलिए हमने इसमें गर्म पानी डाला था क्योंकि गर्म पानी से ही बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाती है। अब इमली के बीज हम निकाल देंगे क्योंकि हमें सिर्फ इसका गूदा चाहिए। इसके बीज अलग करके उनको हाथों की मदद से अच्छी तरह प्रेस कर लेंगे ताकि सारा पल्प उनमें से निकल जाए और जो पल्प बचेगा उसको भी हम बोल में ऐड कर लेंगे। और जो बीज हमने अलग किए थे उनमें फिर से टू टेबल स्पून पानी डाल देंगे ताकि उन पे जो पल्प लगा रह गया है वो वेस्ट ना हो। मसाले को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसमें बाकी का इमली का पानी भी ऐड कर देंगे। अच्छा, मेरे पास जो इमली थी वो बिल्कुल साफ़ थी। अगर आपकी साफ़ ना हो तो उसको भिगोने से पहले पानी से वॉश कर लें। अब हम बोल में ऐड करेंगे टू टेबल स्पून बेसन। हम कोटिंग वाली फ़िश नहीं बना रहे, लेकिन बेसन ऐड करने का ये फ़ायदा होता है कि ये मैरिनेशन फ़िश के साथ अच्छे से चिपक जाती है और उतरती नहीं है। जी तो मैरिनेशन रेडी है। अब हम फ़िश के पीसेस को लेंगे और वन बाय वन उनको कोट करते जाएंगे। जैसे ये वाला पीस कोट किया है इसी तरह हम बाकी के पीसेस भी कोट कर लेंगे और फिर हम इसको मैरिनेशन के लिए फ्रिज में रख देंगे। ओवरनाइट रखें तो ज़्यादा बेहतर है, लेकिन कम से कम भी पाँच से छः घंटे मैरिनेट ज़रूर कीजिएगा।
अब मैंने एक फ्राइंग पैन में ऑयल गरम कर लिया है। ऑयल बहुत ज़्यादा तेज़ गरम नहीं किया, फ्लेम हमने रखा है मीडियम लो, और ऑयल बहुत ज़्यादा ऐड नहीं करना, बल्कि इतना ऐड करना है कि फ़िश शैलो फ्राई हो जाए। सेम यही रेसिपी आप तवे पे भी बना सकते हैं और इस तरह आपकी तवा फ़िश रेडी हो जाएगी। फ़िश डालने के बाद आपने फाइव मिनट्स तक इसको बिल्कुल नहीं हिलाना, बल्कि एक साइड से मीडियम लो फ्लेम पे पकने देंगे और पाँच मिनट के बाद इसकी साइड चेंज करेंगे। ये देखें, एक साइड पे अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है और फ़िश को डालते हुए मैंने उसकी स्किन साइड नीचे की थी ताकि वो फ्राई होके थोड़ी सी crispy हो जाए। इस तरह फ़िश टूटने का डर नहीं रहता। पाँच मिनट के बाद फिर से फ़िश की साइड चेंज कर देंगे। फ्लेम आपने तेज़ नहीं करना, बल्कि लो ही रखना है ताकि फ़िश के अंदर से मॉइस्चर बिल्कुल ख़त्म हो जाए, क्योंकि तेज़ आंच पे पकाने से फ़िश गल तो जाएगी लेकिन उसके अंदर पानी रह जाएगा जो कि खाने में अच्छा नहीं लगता। जी तो मैंने फ़िश को तकरीबन सोलह से सत्रह मिनट के लिए फ्राई किया है और अब ये रेडी हो गई है और इस पर बहुत अच्छा सा प्यारा सा कलर भी आ गया है। अब इसको हम प्लेट में पेपर टॉवल्स पे निकाल लेंगे ताकि इसका एक्स्ट्रा ऑयल पेपर टॉवल्स में एब्जॉर्ब हो जाए। अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं और आपको ये रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दें। ये आपकी तरफ से सपोर्ट होगी मेरा चैनल ग्रो करने के लिए। और ये देखें, हमारी मज़ेदार सी फ़िश तैयार हो गई है। इसका कलर देखें कितना खूबसूरत आया है। अब हम बाकी की फ़िश भी इसी तरह फ्राई कर लेंगे और फ्लेम जो है वो कम ही रखेंगे। हमारी fried fish रेडी हो गई है, बहुत ही मज़ेदार बनी है। बाहर से crispy है, अंदर से बहुत ही सॉफ्ट और गली हुई है। और चूँकि हमने इसको लो फ्लेम पे फ्राई किया था इसलिए इसके अंदर से मॉइस्चर बिल्कुल ख़त्म हो गया है। अभी मैं आपको फ़िश तोड़ के भी दिखाती हूँ, ये अंदर से बिल्कुल ड्राई है और इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं है। I hope कि आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट में फ़ीडबैक भी दीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी है तो थम्स अप दें, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कर लें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर दें। जल्द ही मिलेंगे किसी नई रेसिपी के साथ। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।